इस वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ घर पे बना यानी होममेड potassium fertilizer, एकदम फ्री का ऑर्गेनिक potassium fertilizer प्लांट का सॉइल में किस तरीके से आपको डालना है, यानी प्लांट में किस तरीके से आपको इस्तेमाल करना है। तो ये कौन सा होममेड potassium fertilizer है? Friends, part number four potassium fertilizer part number four पे जो potassium fertilizer आपको रेडी करके यानी तैयार करके आपको दिखाया था, मैंने बोला था दो दिन बाद हम इसको इस्तेमाल करेंगे, तो उसी potassium fertilizer को आज आपको किस तरीके से इस्तेमाल करना है उसी का वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ। इस fertilizer को किस तरीके से प्लांट का सॉइल में आपको डालना है यानी इस्तेमाल करना है, इसी के साथ ही वीडियो का शुरुआत कर रही हूँ। जो जो फ्रेंड्स अभी तक इस fertilizer को आपको किस तरीके से रेडी करना है वो वीडियो नहीं देखे हो तो वीडियो पे बने रहना। इसी वीडियो का लास्ट में मैं छोटा सा करके आपको दिखा दूंगी और आप इस fertilizer के बारे में और भी डिटेल जानकारी लेना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस fertilizer का लिंक भी दे दूंगी। केमिकल potassium fertilizer यानी नॉन ऑर्गेनिक potassium fertilizer का बात करूं तो मार्केट में दो तरीके के आपको केमिकल यानी नॉन ऑर्गेनिक potassium fertilizer मिलता है, एक सफ़ेद कलर का और एक लाल यानी रेड कलर का। कोई भी flowering plant में जब हम केमिकल यानी नॉन ऑर्गेनिक potassium fertilizer का इस्तेमाल करते हैं, कभी-कभी ऐसे लगता है कि प्लांट ज़रूरत से ज़्यादा ही फूल खिला के दे रहे हैं, यानी इतना ही ज़्यादा फूल खिलते रहते हैं, पर प्लांट अंदर से क्या हो जाता है, वीक हो जाता है, क्योंकि प्लांट अपना मर्जी से फूल खिला नहीं रहे हैं। हम केमिकल fertilizer इतना ही प्लांट में देते रहते हैं कि प्लांट टाइम से पहले हमको भर भर के फूल देते हैं, पर एक बार बहुत ही अच्छा तरीके से फूल खिल जाने के बाद प्लांट काफ़ी टाइम के लिए रेस्ट पे चला जाता है। पर जब हम ऑर्गेनिक potassium fertilizer प्लांट में देते रहेंगे, प्लांट में अंदर से कोई वीकनेस क्रिएट नहीं होता है, प्लांट अंदर से स्ट्रांग हो जाता है और प्लांट में रुक रुक के फ्लावर आते हैं। ऐसे नहीं कि प्लांट एक बारी बहुत सारा फूल देने के बाद ही रेस्ट पे चले जाता है। प्लांट में रुक रुक के फूल खिलता है और प्लांट ऑर्गेनिक potassium fertilizer का इस्तेमाल से प्लांट में जो फूल खिलते हैं, प्लांट अपना मर्जी से खिलाते हैं, अपना खुशी से खिलाते हैं। तो नॉन ऑर्गेनिक यानी केमिकल potassium fertilizer और ऑर्गेनिक यानी नेचुरल तरीके से घर पे होममेड potassium fertilizer के अंदर यही डिफरेंस है। Homemade natural organic fertilizer potassium fertilizer किस तरीके से घर पे ही हमको तैयार करना है, आपके साथ चार चार वीडियो शेयर किया है।
आप ज़रूर चार चार वीडियो को फॉलो करिए फ्रेंड, जो तरीका आपको आसान लगे आप उसके हिसाब से potassium fertilizer घर पे ही बना के आपका प्लांट में देते रहिए, पूरे साल ही देते रहिए। मैं प्रोसीड्योर भी हर वीडियो में बता दिया कब कब आपको देना है, कब कब नहीं देना है। तो आपका प्लांट में फूलों का कमी कभी नहीं होगा। फ्लावरिंग का सीजन अनुसार प्लांट फूल खिलाते ही जाएगा और प्लांट एक बार फूल खिलाने के बाद नेक्स्ट फूल खिलाने के लिए भी रेडी हो जाता है, क्योंकि potassium fertilizer, ये ऑर्गेनिक potassium fertilizer आपको कंटिन्यू प्लांट में देते रहना है। दस दिन के बाद, पंद्रह दिन के बाद जैसे ही आपका इजी हो जाए, आपके लिए fertilizer रेडी हो जाए, बन जाए, तभी आपको डाल देना है। तो प्लांट एक फ्लावरिंग लॉट अब प्लांट में खिल जाने के बाद दूसरा लॉट के लिए प्लांट रेडी हो जाता है। प्लांट अंदर से मजबूत हो जाता है और प्लांट अपना खुशी से फूल खिलाते रहते हैं।
आज
जो तरीका आज का वीडियो में आपके साथ शेयर कर रही हूँ potassium fertilizer plant में डालने के लिए, तो इस तरीके से आप काफ़ी प्लांट में potassium fertilizer दे पाएंगे। सिर्फ कम सामान का इस्तेमाल करके हम मैक्सिमम potassium fertilizer बना लिया है।
तो चलिए आप
अब आपको दिखाती हूँ कि इस fertilizer को किस तरीके से एकदम सही मात्रा पे, सही क्वांटिटी पे और सही तरीके से आपको किस तरीके से प्लांट में इस्तेमाल करना है। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना और मेरे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो मेरे साथ जुड़ना भी चाहते हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए।
है।
आप देखिए fertilizer बनाने के बाद दो दिन इस fertilizer को रखने के बाद आप इस तरीके से हमारा fertilizer रेडी हो गए हैं। आप अच्छा फाइनल लुक आपको दिखा दिया। अब इस fertilizer को हमको किस तरीके से प्लांट में इस्तेमाल करना है, यानी पानी के साथ इस fertilizer को अच्छे तरीके से छान के डाइल्यूट करके ही हमको प्लांट में इस्तेमाल करना है। fertilizer को किस तरीके से छान के आपको इस्तेमाल करना है, देखिए आपके लिए आपको इजी रहे इसके लिए आपको दिखा देती हूँ। हम क्या करते हैं, कोई भी fertilizer जब हम छान के इस्तेमाल करते हैं, पहले fertilizer को छान लेते हैं, उसके बाद पानी के साथ अच्छे तरीके से डाइल्यूट करके प्लांट में इस्तेमाल करते हैं। पर ये देखिए, ये जो fertilizer हमारा रेडी हो गए हैं कितना थिक है। अब इस थिक fertilizer को आप छानने जाएंगे तो, तो ये बहुत ही टाइम लेगा पूरा fertilizer छानने के लिए। तो आपको इजी तरीके से किस तरीके से इस fertilizer को छानना है, तो देखिए इस तरीके से इस थिक fertilizer को आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से आप छानने जाएंगे छाननी का मदद से तो कुछ भी आपको fertilizer नहीं मिलेगा, यानी इतना ही थिक है, छानने के बाद आप छान ही नहीं पाएंगे एक्चुअली। तो आपको किस तरीके से छानना है, पहले आपको पानी लेना है। तो मैं पानी के नाप के हिसाब से ही कह रही हूँ। इसमें आपको लेना है एक लीटर पानी।
एक लीटर पानी के हिसाब से ये जो fertilizer है इसको लेना है दो स्पून। और मैंने कौन सा स्पून इस्तेमाल किया है? टेबल स्पून। तो इस तरीके से दो टेबल स्पून आपको ले लेना है और एक लीटर पानी के साथ अच्छे तरीके से डाइल्यूट कर लेना है। तो पहले हमको ये काम कर लेना है। उसके बाद देखिए इस fertilizer को हम छानेंगे। तो बहुत ही आसान तरीके से हम इसको छान पाएंगे। कि आपको छान के भी दिखा रही हूँ। छानने के बाद देखिए इस पानी का कलर देखिए कितना लाइट है, इतना लाइट कलर है। आप चाहो तो और भी पानी इसके साथ ऐड कर सकते हो, पर एक लीटर पानी के साथ आपको दो स्पून लेना है। इस नाप को आप ध्यान पे रखिए। पानी आपको कम नहीं लेना है, पानी इसके साथ ज़्यादा ऐड कर सकते हो, पर पानी आपको कम नहीं लेना है। और उसके बाद देखिए छानने के बाद ये वेस्ट हमारा रह गए हैं और हमारा ये fertilizer रेडी हो गए हैं। देखिए इस तरीके से fertilizer जब रेडी हो जाएगा, हम इस सफ़ेद जो टब है इसमें आपको डाल के आपको दिखा रही हूँ। इस fertilizer का कलर और भी बहुत बढ़िया तरीके से आप देख पा रहे हो। तो हमारा घर पे बना हुआ homemade fertilizer, homemade potassium fertilizer natural तरीके से, ऑर्गेनिक तरीके से एकदम रेडी है प्लांट में डालने के लिए। इसी स्टेप को मैंने आपको दोबारा दिखा देती हूँ। देखिए हमको लेना है एक लीटर पानी, हमने ले लिया। अब एक लीटर पानी के साथ सिर्फ नाप करके दो टेबलस्पून हमको ले लेना है। उससे थोड़ा सा कम ज़्यादा हो जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, पर दो टेबलस्पून ही हमको ले लेना है। एक टेबलस्पून हमने ले लिया और ये है दूसरा टेबलस्पून। तो देखिए दूसरा स्पून भी हमने अच्छे तरीके से डाइल्यूट कर लिया है। अब इस पानी को हम छान लेंगे। छानने के बाद हम प्लांट में डाल देंगे। तो मैंने बहुत ही अच्छा तरीके से दो दो बार आपको दिखा दिया। अब fertilizer को नाप को लेके आपको और भी कोई कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। इस तरीके से छानने के बाद आप कोई भी प्लांट में डालते रहिए, कोई भी fruiting प्लांट में और flowering plant में डालिए, इंडोर प्लांट में मत डालिए, क्योंकि इंडोर प्लांट में potassium fertilizer का कोई भी ज़रूरत नहीं होता है। जो बहुत ही कम मात्रा में इंडोर प्लांट में यानी ऑर्नामेंटल प्लांट में potassium fertilizer का ज़रूरत होता है। जब हम एनपीके यानी नाइट्रोजन phosphorus पोटेशियम का बैलेंस fertilizer देते हैं, उसमें जो क्वांटिटी में पोटेशियम रहते हैं तो उसी से ही इंडोर प्लांट का पोटेशियम का जो नीड होता है वो पूरा हो जाता है। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमारा fertilizer रेडी हो गए हैं। अब आपको प्लांट में अप्लाई करके दिखा देती हूँ। तो देखिए यहाँ पे तरह तरह का प्लांट है, मैक्सिमम तो रोज़ ही है। रोज़ के अलावा यहाँ पे बोगनविला भी है, हिबिस्कस का भी प्लांट है, चंपा भी है, चांदनी भी है। तो कोई भी flowering fruiting plant में आप डालते रहिए, आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा।
अब देखिए यहाँ पे छोटा सा सीडलिंग्स भी है अपराजिता का, जो सीड आप लगा के आपको दिखा दिया, तो छोटा छोटा प्लांट निकल के आए हैं, तो मैं उसी में भी डाल दूँगी। ये देखिए यहाँ पे और भी आपको दिखा देती हूँ छोटा छोटा प्लांट, तो इसमें भी थोड़ा सा potassium fertilizer डाल दूँगी, तो प्लांट का ग्रोथ भी बहुत अच्छा रहेगा और जल्दी से फूल आना चालू हो जाएगा। तो इस तरीके से हमको potassium fertilizer का एप्लीकेशन कर लेना है। कोई भी flowering plant पे, कोई भी fruiting plant में आप डाल दीजिए। तो ये था हमारा potassium fertilizer पार्ट फोर का एप्लीकेशन, सॉइल एप्लीकेशन। तो जो फ्रेंड्स potassium fertilizer पार्ट फोर को आप देख चुके हो, आप बना भी लिए होंगे, तो आप ज़रूर अप्लाई करिए इस तरीके से। और आपके लिए वीडियो यहाँ तक ही है। और जिन फ्रेंड्स ने अभी तक देखा नहीं कि पोटेशियम आज का fertilizer हमने किस तरीके से बना लिया था, तो उनके लिए मैं थोड़ा सा दिखा देती हूँ प्रोसीड्योर। और आप भी देखना चाहते हो तो आप भी देख लो। और जिन्होंने पार्ट फोर को और भी डिटेल में देखना चाहते हैं, क्योंकि पार्ट फोर में मैंने दो दो fertilizer, potassium fertilizer आपके साथ शेयर किया है, तो आप डिटेल में उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आज इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, आप ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। अब देखिए इस fertilizer को बनाने के लिए हमने लिया था यहाँ पे कच्चा केला यानी रॉ बनाना। रॉ बनाना को हमने क्या किया था, छोटा छोटा पीस में काट कर लिया था। और यहाँ पे मैंने छः बनाना लिया था। छः बनाने में इसमें आधा पोर्शन मैंने छोटा छोटा काट करके पानी में बॉईल करके थोड़ा अलग fertilizer बना लिया था। और जो सेकेंड पार्ट में जो रहेगा था टुकड़ा, उसके साथ ये जो पानी में बॉईल करके fertilizer बना लिया था, तो उसमें भी जो हमने बनाना पीस डाल दिया था तो उसको भी हम निकाल लिया था। और हमारे पास जो आधा कच्चा केला का पीसेस होगा तो वो भी हमने ले लिया था। यानी आपको क्या करना है, कच्चा बनाना का छोटा छोटा पीस करके आपको ले लेना है और अच्छा तरीके से इसको पेस्ट बना लेना है। पेस्ट बनाने के टाइम आप थोड़ा-थोड़ा पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हो, पर ज़्यादा पानी आपको नहीं लेना है। देखिए इस तरीके से टुकड़ा हमने करने के बाद ये जो अंदर में बनाना रहता है इसके साथ ही हमको लेना है, छिलका छिलका नहीं लेना है, एकदम होल बनाना को ही हमको इस्तेमाल कर लेना है। तो आधा टुकड़ा हमने देखिए इसमें आपको थोड़ा सा दिखाई देती हूँ, तो आधा टुकड़ा हमने ये पानी में डाल दिया और बाकी ये जो पोर्शन रह गए हम इसके साथ और ये जो टुकड़ा fertilizer बनने के बाद जो टुकड़ा बचेगा इस दोनों को हम अच्छे तरीके से पेस्ट बना लेंगे।
और ये बनाना पीस के साथ आपको और भी कुछ भी नहीं मिलाना है, हम यहाँ पे सिर्फ गुड़ यानी जगरी का इस्तेमाल करेंगे। तो हम यहाँ पे जगरी थोड़ा सा ले लिया था, नाप आपको बता दिया था, तो इसके हिसाब से देखिए मैंने सारा बनाना इकट्ठा कर लिया है। आप आपको दिखा दूँ, थोड़ा सा जगरी आपको ले लेना है। देखिए इतना सा जगरी यानी गुड़ हमको ले लेना है। आपके घर पे कोई भी जगरी हो, गुड़ हो, क्योंकि गुड़ का इस्तेमाल होता ही है घर पे और विंटर का सीज़न में खास करके हम गुड़ का इस्तेमाल करते रहते हैं। तो कोई बैकडेटेड गुड़ हो, कोई ख़राब गुड़ हो तो भी चलेगा। तो इस तरीके से हमको पेस्ट बनाने के बाद आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से इसका फाइनल लुक आ गए है। देखिए हमारा पेस्ट एकदम रेडी है। आपको लगे कि आप और एक बार थोड़ा सा पेस्ट आपको कर लेना है, थोड़ा सा रह गया इसमें टुकड़ा, तो थोड़ा सा पानी आप ले लीजिए और अच्छे तरीके से पेस्ट बना लीजिए। अब मैं एक कंटेनर में इसको डाल के मैं दो से तीन दिन के लिए छोड़ के रखूँगी और हमारा fertilizer एकदम से रेडी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको इस fertilizer को रेडी कर लेना है। आप डिटेल्स जानकारी चाहते हो तो इस पर्टिकुलर वीडियो पे आपको चेकआउट कर लेना है। वीडियो पे कोई क्वेरी है तो आप ज़रूर मेरे को पूछ सकते हो और लाइक शेयर वीडियो को ज़रूर कर लेना। कोई नया फ्रेंड्स मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो मेरा चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you friends, thanks for watching. Happy gardening, take care and good bye.